Hello guys, welcome to Piyush PCS. और आज बहुत ही खुशखबरी वाला दिन है क्योंकि आज झारखंड कर्मचारी आयोग यानी कि जेएसएससी ने वैकेंसी निकाली है लगभग 500 से अधिक पदों के लिए। चलिए देखते हैं किस चीज़ की वैकेंसी है। तो देखिए, झारखंड क्षेत्रीय कार्यकर्ता प्रतियोगिता परीक्षा 2024 की है वैकेंसी ये, ठीक है। और इसका जो शुल्क रहेगा वो एक सौ रुपया रहेगा और बाकी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों के लिए पचास रुपया रहेगा। इसके अलावे जो पद का नाम है वो है क्षेत्रीय कार्यकर्ता स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग में आपको मिलेगा। इसमें ग्रुप सी और ग्रुप डी दोनों पोस्ट है। एलिजिबिलिटी जो है वो है मैट्रिक लेवल यानी कि टेंथ होना चाहिए। और टोटल जो सीट है वो है 510। जनरल के लिए टोटल सीट है 133 और अनुसूचित जाति के लिए यानी एससी के लिए 44, ओबीसी वन के लिए 45, ओबीसी टू के लिए 7 और ईडब्ल्यूएस के लिए इक्यावन सीट है। इसके अलावा महिला के लिए स्पेशल सीट रिजर्व इसमें किया गया है।
टोटल सीट महिलाओं के लिए 25 दिया गया है।
इसके अलावा अब हम लोग देखते हैं आगे। देखिए, इसका जो पे मैट्रिक्स लेवल है ये अट्ठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ तक रहेगा, यानी कि शुरुआती का जो स्टार्टिंग सैलरी होता है वहीं से ये स्टार्ट है, ठीक है। और ये जो है ये ग्रुप सी है। अभ्यर्थियों और ग्रुप डी भी इसमें मिक्स है। अभ्यर्थियों को आयोग में आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि तक मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से कम से कम टेन पास करना ही होगा, ठीक है। इसके अलावा
फॉर्म भरने की शुरुआती तिथि और अंतिम तिथि क्रमशः है एक अगस्त 2024 से 31 अगस्त 2024 तक।
खेलकूद कोटा वाले के लिए ग्रुप सी में डायरेक्ट भर्ती होगा अगर आप और भारतीय ओलंपिक संघ या उससे संबंधित फेडरेशनों में आयोजित राष्ट्रीय स्तर में फर्स्ट, सेकंड, थर्ड स्थान पर रहे हो। इसके अलावा झारखंड ओलंपिक में या फिर उससे रिलेटेड में आप प्रथम स्थान पर रहे हो या फिर राष्ट्रीय रिकॉर्ड स्थापित करने वाले खिलाड़ी को मिला जाएगा, ठीक है। अब देखिए उम्र का निर्धारण क्या होगा, यानी कि एज कट ऑफ। तो न्यूनतम उम्र की जो गणना होगी वो एक आठ दो हज़ार चौबीस से होगी और अधिकतम उम्र की गणना भी इसी से होगी, यानी कि इसमें कोई फेरबदल नहीं है। एक तारीख आठवां महीना 2024 से ही न्यूनतम और अधिकतम उम्र होगा। न्यूनतम उम्र आपका 18 साल होना चाहिए, अधिकतम उम्र जनरल के लिए 35 साल होना चाहिए, ओबीसी के लिए जो पुरुष हैं उनके लिए 37 वर्ष होना चाहिए और महिला जो है ओबीसी वन की और ओबीसी टू की उनके लिए 38 वर्ष होना चाहिए। बाकी अनुसूचित एससी एसटी के लिए 40 वर्ष रहेगा।
उम्र में छूट का लाभ जो है ग्रुप सी और ग्रुप डी को सेम मान्य ही रहेगा, मतलब एक ही मान्य होगा। अब देखिए आरक्षण का दावा कौन कर सकते हैं, जो झारखंड के होंगे उन्हें ही आरक्षण का दावा का लाभ मिल पाएगा। स्थानीय निवास प्रमाण पत्र जो है आपका अगर एसडीओ लेवल का है तो दो छः दो हज़ार सोलह के बाद का होना चाहिए। एसडीओ लेवल का अगर है तो, अगर एसडीओ लेवल का नहीं है आपके पास, सीओ लेवल का है या बीडीओ लेवल का है तो आपको जो है वो उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के बाद का होना चाहिए स्थानीय निवास प्रमाण पत्र, उससे पहले का नहीं चलेगा। और जाति प्रमाण पत्र जो है वो दस पाँच दो हज़ार तेईस के बाद का होना चाहिए, तभी मान्य होगा। इसके अलावा अगर एसडीओ लेवल से या फिर उपायुक्त डीसी लेवल से है तो आपका 2025 दो 2019 के बाद का भी चलेगा। ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट जो होना चाहिए वो 25 दो 2019 के बाद का होना चाहिए। देखिए परीक्षा जो होगा ना वो एक ही एक ही दिन होगा, वही मुख्य परीक्षा होगा और तीन चरण में होगा। परीक्षा का जो माध्यम है इसमें दोनों लिखा हुआ है, ऑनलाइन भी हो सकता है और ऑफलाइन भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन ये झारखंड है तो आप ऑफलाइन मार के ही चलिएगा, लेकिन इसमें संभवतः लिखा है कि ऑनलाइन भी हो सकता है। ऑनलाइन भरने का जो भी है ये डिटेल्स दिया गया है, इसलिए इसको स्किप कर रहे हैं, कैसे भरना है वो लिखा है। देखिए परीक्षा का स्वरूप जैसा कि मैंने बताया, सीबीटी ऑनलाइन भी हो सकता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट या फिर ओएमआर पर भी ऑफलाइन टेस्ट हो सकता है। परीक्षा एक ही चरण में लिया जाएगा और एक ही दिन में तीन परीक्षाएं होंगी, उसमें तीन विषय होगा। पहला जो होगा वो दो घंटे का होगा, भाषा ज्ञान यानी कि अंग्रेजी और हिंदी, इस दो अस्सी और चालीस क्वेश्चन, इसमें आपको तीस परसेंट क्वालिफाइंग अंक लाना है, ठीक है, क्वालिफाइंग अंक, और दोनों को जोड़ कर आना चाहिए, अलग-अलग लाने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा क्षेत्रीय भाषा आपको लेना होगा। क्षेत्रीय भाषा में हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, संथाली, बंगाली, मुंडारी, मुंडा, हो, खड़िया, कुड़ुक, उरांव, कुरमाली, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया में से किसी एक भाषा का आप चयन कर सकते हैं, जो कि सौ क्वेश्चन इसमें रहेगा। और इसमें सिर्फ आपको पास करना होगा, जो मेरिट में मार्क्स होगा उसमें ये भाषा ज्ञान वाला नंबर नहीं जुटेगा, लेकिन इसका जो नंबर है वो मेंस में जुटेगा।
और भाषा ज्ञान पेपर वन में
ये पत्र दो है। और तीसरा पत्र में रहेगा सामान्य अध्ययन यानी जनरल नॉलेज 40 प्रश्न और झारखंड से संबंधित 50 प्रश्न रहेगा और मैथ 10 रहेगा और साइंस जो है वो 20 रहेगा। इसमें भी 30% लाना जरूरी है मिनिमम,
कुल मिलाकर 120 प्रश्न होंगे।
ठीक है। तो आप लोग ये देख लिए। अब जो मुख्य सूची तैयार होगा वो कैसे होगा, वो नॉर्मलाइज्ड प्राप्तांक से होगा या कॉमन मेरिट लिस्ट, इसके साथ साथ मेधा सा विकल्प मेरिट कम ऑप्शन के आधार पर लिया जाएगा। अगर इक्वल मार्क्स रहेगा, अगर दो लोग का सेम मार्क्स आ जाता है तो उम्मीदवार के जन्म तिथि के आधार पर किया जाएगा, जिसकी उम्र ज़्यादा होगी उसे लिया जाएगा। देखिए, अगर आप लोग को एग्ज़ाम देने के बाद किसी भी तरह में पुनर्मूल्यांकन के लिए अगर आप देते हैं निवेदन तो उसमें आपको पाँच सौ रुपया लगेगा। इसके अलावा आगे में सिलेबस है, ठीक है, हिंदी का है, हिंदी में आप कुछ इस तरह से रहेगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, आप टेलीग्राम पर इसका सिलेबस देख सकते हैं। मैं ऊपर ऊपर ही बता देता हूँ। अगर भाषा ज्ञान जो था, ये हिंदी भाषा ज्ञान, अंग्रेजी भाषा ज्ञान से सवाल पूछे जाएंगे और अनसीन पैसेज दिया जाएगा। इसके अलावा क्षेत्रीय भाषा जो है वो उसमें क्षितिज भाग दो से काव्य खंड रहेगा, गद्य खंड रहेगा, पुस्तक कृतिका भाग दो से रहेगा, व्याकरण रहेगा।
हिंदी में।
कुरमाली में भी सेम चीज, व्याकरण, शिष्ट साहित्य, लोक साहित्य, हो में भी व्याकरण, साहित्य संग्रह, पद संग्रह, खोरठा में भी गद्य भाग में कहानी, एकांकी, नाटक, लघु उपन्यास साफ साफ क्लियर नहीं किया हुआ है। खोरठा गद्य पद संग्रह प्रकाशक खोरठा साहित्य संस्कृति परिषद बोकारो का रहेगा। डू डायर जिरहुल फूल रहेगा। व्याकरण में संज्ञा, सर्वनाम, कारक, लिंग निर्णय, मुहावरा और कहावत रहेगा। और एक्स्ट्रा इसमें जुट गया है इस बार निबंध, जो कि समसामयिक विषय पर आधारित होगा। ये सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में होंगे। अब देखिए, खड़िया में भी वही रहेगा, व्याकरण, शिष्ट साहित्य, लोक साहित्य और निबंध। खड़िया कहानी रहेगा। इसके अलावा आप लोग देख सकते हैं पंच परगनिया में भी व्याकरण रहेगा, शिष्ट साहित्य, लोक साहित्य और संथाली में भी व्याकरण, शिष्ट साहित्य, लोक साहित्य। ये संस्कृत का सिलेबस है। मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर दे रहा हूँ सारे सिलेबस को, आप लोग देख लेंगे। ये मुंडारी का सिलेबस है और अगर किसी को पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम पर जुड़कर वहाँ से ले सकते हैं। मैं टेलीग्राम का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इसके अलावा हम लोग पेपर थर्ड का भी अभी देख लेंगे कि क्या उसका सिलेबस है, ठीक है।
पेपर थ्री के सिलेबस में राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार रहेगा, भारतीय भाषा, पुस्तक, लिपि, राजधानी, मुद्रा, खेल, खिलाड़ी, घटनाएं होंगी। इसके अलावा भारत का इतिहास, संस्कृति, भूगोल, पर्यावरण, स्वतंत्रता आंदोलन, भारतीय कृषि तथा प्राकृतिक संसाधनों की प्रमुख विशेषताएं होंगी। भारतीय संविधान से भी जुड़े प्रश्न होंगे। और मिसलेनियस वगैरह, राज्य व्यवस्था, पंचायती राज, सामुदायिक विकास, झारखंड राज्य की सामान्य जानकारी भी होंगी।
झारखंड से संबंधित रहेगा, झारखंड का भूगोल, इतिहास, सभ्यता, संस्कृति, भाषा, स्थान, खान खनिज उद्योग, राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का योगदान, विकास योजना और खेल खिलाड़ी। गणित में रहेगा दसवीं कक्षा के स्तर के प्रश्न। सामान्य विज्ञान में रहेगा प्रतिदिन, दिन प्रतिदिन के अवलोकन एवं अनुभव पर आधारित विज्ञान की प्रश्न। इसके अलावा आपका जो आय जाति आवासीय है या ईडब्ल्यूएस या ओबीसी वन टू सर्टिफिकेट कुछ भी हो तो आप यहाँ पर नीचे से यहाँ आप देख सकते हैं जो डेट है उसके अकॉर्डिंग आप लोग मिला सकते हैं, ठीक है। और मिलाकर आप लोग अपना ये बना सकते हैं कि आपका सेम टू सेम ये डेट आपको देखना है, राजपत्रित और नंबर ये देखना है, इस नंबर के अकॉर्डिंग आपका मिलता है या फिर नहीं। किसी भी तरह का कंफ्यूजन से आप यहाँ पर मिला सकते हैं कि आपका कब का है और किस तारीख के बाद का चलेगा। आप लोग झारखंड जॉब अपडेट के लिए हमें सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको जॉब अपडेट मिलते रहे। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।